केवीएस ने डिटेल्ड नोटिस जारी कर दिया है। जैसा कि आपको पता होगा, रिसेंटली हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने आपको बताया था कि क्या फ़ीस रहने वाली है हिंदी ट्रांसलेटर वाली पोस्ट के लिए और क्या सिलेबस रहने वाला है। तो वो जो हमने आपको सिलेबस बताया था और साथ साथ हमने ये भी कहा था कि इसमें अगर कोई चेंज होता है तो वो डिटेल्ड नोटिस में पता चल जाएगा। तो बिल्कुल फ़ीस में भी चेंज हुआ है, काफ़ी ज़्यादा हुई है, डबल आप मान सकते हो, डबल हो गई है। और फीस के साथ साथ में एग्ज़ाम भी, पैटर्न भी चेंज हुआ है। तो वही सब इस वीडियो में हम बात करेंगे उसी चीज़ के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं केंद्रीय विद्यालय संगठन की RECRUITMENT के बारे में। तो पीआरटी और टीजीटी दोनों के अलग अलग नोटिस, अगर पीआरटी से संबंधित नोटिस आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप इनकी साइट से डाउनलोड कर सकते हैं। और बाकी जो टीजीटी, पीजीटी, नॉन टीचिंग जितनी सारी पोस्ट हैं वो सभी का अलग से एक नोटिस डाला है, पीआरटी का अलग नोटिस है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे जो हिंदी ट्रांसलेटर वाली पोस्ट है उसमें क्या एलिजिबिलिटी है, उसका क्या सिलेबस है, क्या कुछ सिलेक्शन प्रोसेस होगा। आगे बढ़ते हैं तो कुछ डिटेल्स हैं और सबसे पहले आपको बता देते हैं यहाँ पे बहुत सारी वेरियस पोस्ट है, जैसे असिस्टेंट कमिश्नर हो गया, प्रिंसिपल हो गया, वाइस प्रिंसिपल हो गया, फिर पीजीटी हो गया, TGT, librarian, primary teacher, music का हो गया। फिर आता है आपका finance officer, assistant engineer civil, assistant section officer ASO, और फिर आता है जी हिंदी ट्रांसलेटर। तो हिंदी ट्रांसलेटर की अदर्स में O H, V H, H H others के लिए कोई भी वैकेंसी नहीं है। टोटल वैकेंसी आपको बताए तो ग्यारह है, जहाँ पे एक ई डब्ल्यू एस की है, एक एस सी की है, दो O B C non creamy layer वाले कैंडिडेट्स के लिए है और सात वैकेंसी you are के लिए है। एस टी के लिए अभी कोई वैकेंसी नहीं है। आगे बढ़ते हैं तो फिर आगे आपका आता है एस एस ए, फिर जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट आ जाता है, स्टेनोग्राफर ग्रेड टू आ जाता है। तो ये सारी पोस्ट इसमें है। आगे चलते हैं, एलिजिबिलिटी जान लेते हैं। तो एलिजिबिलिटी जो Ssc jht और जितने सारे बाकी एग्जाम होते हैं, जेएचटी से रिलेटेड जितनी सारी RECRUITMENT आती हैं, उन्हीं की तरह इन्होंने भी एलिजिबिलिटी मांगा है, कुछ नई नया नहीं है। पे स्केल की बात करें तो लेवल सिक्स की आपको सैलरी मिलेगी, बेसिक पे आपका पैंतीस हज़ार चार सौ, यानी कि आपके इन हैंड सैलरी जो आएगी पचपन से साठ हज़ार के बीच में आ जाएगी ज्वाइनिंग होने के बाद। हिंदी ट्रांसलेटर के एसेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें तो एम ए इंग्लिश या इंग्लिश मीडियम से है तो हिंदी सब्जेक्ट या फिर इलेक्टिव हो, कंपलसरी हो या फिर मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन हो, वो आपका ग्रेजुएशन लेवल पे होना चाहिए। और हिंदी या हिंदी सब्जेक्ट से या फिर हिंदी मीडियम से मास्टर डिग्री आपके पास है तो फिर इंग्लिश सब्जेक्ट ग्रेजुएशन में कंपलसरी हो, इलेक्टिव हो या फिर मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन होना चाहिए। अगर किसी और मीडियम से या फिर और सब्जेक्ट से आपके पास मास्टर डिग्री है तो इंग्लिश और हिंदी दोनों आपके या तो सब्जेक्ट रहे हों या फिर एक सब्जेक्ट हो दूसरा मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन हो, जिस तरह से भी हो सकता है। इसके साथ साथ आपके पास होना चाहिए डिप्लोमा या सर्टिफिकेट कोर्स इन translation, जिसको पीजीडीटी कहते हैं, या फिर दो साल का translation में एक्सपीरियंस। तो ये थी आपकी एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन जो एसेंशियल है।
आगे चलते हैं इस रिलैक्सेशन के बारे में, तो भाई पाँच साल एस सी एस टी के होते हैं, तीन साल ओबीसी के होते हैं, women all categories for teaching post के लिए दस साल की छूट है, तो ये छूट भी आप देख सकते हो। बाकी जो SSC, I am sorry SSC बार बार में याद आ रहा है क्योंकि एसएससी का भी ज़्यादातर उसी से लेना देना होता है वीडियोज़ में। तो इसमें जो आपको एज लिमिट दी गई है ये आप छूट आप देख सकते हैं कित कितनी दी गई है, ठीक है। आगे चलते हैं तो ईडब्ल्यूएस वालों के लिए इन्होंने कहा है कि भाई आप फर्जी वाला सर्टिफिकेट ना बनवा के लाए, जो इस क्राइटेरिया में आते हैं ईडब्ल्यूएस ओबीसी वाले इसी में चलें। हिंदी ट्रांसलेटर के लिए आगे स्टेट बताए हैं कि किस स्टेट में कौन सी टेस्ट की आपकी सिटी आएगी, ठीक है। आगे फिर चलते हैं और देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। फीस के बारे में बात करें तो फीस बहुत ज़्यादा है, फीस रिक्वायर्ड नहीं है S C S T P H और एक्स सर्विसमैन के लिए कोई फीस नहीं है, कोई फीस नहीं है। आप कितनी सारी पोस्ट के लिए अप्लाई करो, बाकी सभी के लिए फीस रखी गई है। और हिंदी ट्रांसलेटर की आपको बता दें पंद्रह सौ रुपये है, भाई बहुत ज़्यादा है। लगता है दो तीन साल में जितने साल के बाद में RECRUITMENT आई है सभी की कसर इन्होंने निकाल लिया है। आगे फिर कहते हैं कि भाई आपको प्रिंट आउट अपना निकाल करके रखिए, जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया इंटरव्यू के टाइम पे, तो उस प्रिंट आउट के और उस पर लगे फोटो की, आपके सिग्नेचर की और आपके जितने सारे डॉक्यूमेंट्स हैं उनके ओरिजिनल और उनकी कॉपीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो ये प्रिंट आउट जब आप इसका निकाल लेना, यानी कि सेव कर लेना, कहीं पे भेजने की कोई ज़रूरत नहीं है। आगे फिर कहते हैं कि भाई आप इसको अप्लाई कर सकते हो पाँच बारह दो हज़ार बाईस के सुबह दस बजे से छब्बीस बारह दो हज़ार बाईस रात ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक ही आप अप्लाई कर सकते हो। और जो टेंटेटिव डेट है एग्जामिनेशन की वो इन्होंने नहीं बताई है, बाद में पता चलेगी। हो सकता है कि जल्दी हो जाएगा, जनवरी या फरवरी, फरवरी मार्च तक हो सकता है कि आपकी डेट आ जाएगी। नहीं वैकेंसीज है, वैकेंसी के बारे में बता दें कि भाई टेंटेटिव है, इंक्रीज भी हो सकती हैं, डिक्रीज भी हो सकती हैं। रीचेकिंग के लिए, आंसर शीट की रीचेकिंग के लिए आप कोई भी वो क्लेम नहीं कर सकते, कोई प्रोविज़न नहीं है। आगे कहते हैं कि भाई अगर जब आपके आंसर की आ जाएगी तो जब आप चैलेंज करते हो किसी भी क्वेश्चन पे, आपको डाउट लगता है कि इसका ये आंसर नहीं होना चाहिए या फिर ये क्वेश्चन गलत है, तो एक हज़ार रुपये पर क्वेश्चन, यार क्या एक हज़ार रुपये एक क्वेश्चन पे लगेंगे भाई साहब, मुझे समझ नहीं आ रहा। इतने में तो एसएससी के दस क्वेश्चन पे आप ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हो। जो इन्होंने फीस रखी है एसएससी के पंद्रह साल के फॉर्म भर सकते हो आप, हद की बात है। खैर आगे चलते हैं, एसएससी का इनसे कोई लेना देना नहीं है। बात करते हैं एग्जामिनेशन के आपके सिलेबस की, तो सिलेबस देख लीजिए। तो सिलेबस है हिंदी ट्रांसलेटर का 180 का होगा आपका रिटन टेस्ट, जिसमें 180 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, 180 मिनट में ही आपको करने होंगे। काफ़ी ज़्यादा टाइम है, एक मिनट के लिए एक क्वेश्चन तो बहुत है। तो अब यहाँ पे टाइम के बारे में बात करें क्या क्या आएगा, तो देखो 80 क्वेश्चन आएंगे लैंग्वेज के, 40 इंग्लिश के, 40 हिंदी के, 40 क्वेश्चन 40 अंक के होंगे, यानी कि टोटल मिला के 80 हो जाएंगे।
सेक्शन वाइज आप देखना चाहते हो तो देख सकते हो। उसके बाद में फिर आगे बताते हैं general awareness and computer literacy आएगा चालीस अंक का, जिनमें जनरल नॉलेज होगी दस अंक की दस क्वेश्चन, रीजनिंग होगी दस अंक की दस क्वेश्चन, कंप्यूटर लिटरेसी होगा दस अंक का दस क्वेश्चन, और थोड़ा बहुत मैथ भी आ जाएगा, ये भी दस अंक के दस क्वेश्चन होंगे। इसके बाद पार्ट थ्री आता है translation स्किल्स, ये साठ अंक के होंगे, साठ क्वेश्चंस होंगे। अब इससे पहले क्या होता था भाई, इससे पहले आपका होता था कि ये होता था, ये जो पार्ट है ये सौ अंक का होता था, इसमें चार क्वेश्चन आते थे। लेकिन अब क्या होगा, वन लाइनर से आएंगे, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव होगा क्या होगा ये पता नहीं, अभी कुछ नहीं बताया, ऐसा खास कुछ नहीं दिया हुआ, बस यही चीज़ इन्होंने बताई है। इंटरव्यू आपका नब्बे अंक का होगा, टोटल वेटेज होगी रिटन टेस्ट की अस्सी परसेंट और इंटरव्यू की बीस परसेंट, फिर आपकी बन जाएगी फाइनल मेरिट। लेकिन फाइनल मेरिट में जाने तक का काम तो कर लीजिए, अगर आपको अप्लाई करना है तो फटाफट से कर लीजिए, लेकिन अभी आप अप्लाई नहीं कर सकते। जल्द ही पाँच तारीख आ जाएगी और पाँच तारीख के दस सुबह के दस बज जाएंगे और फिर आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आप किसी और पोस्ट से रिलेटेड कुछ जानना चाहते हो तो भाई आपको नोटिस डाउनलोड करना पड़ेगा या फिर किसी और की बनाई हुई कोई वीडियो देखनी पड़ेगी।